हेलो दोस्तों, welcome to my channel. इस वीडियो में हम जो है Mixer repair करना सीखेंगे। इस मिक्सर के अंदर जो है armature ख़राब हो गया है। इसके अंदर जो armature आता है वो हम armature change करेंगे और वो किस तरह ख़राब होता है और आपको कैसे पता चलेंगे कि armature जो है ख़राब हो चुका है, तो हम वो सब चेक करेंगे इस वीडियो में। तो आप वीडियो को जो है पूरा लास्ट तक देखिए। तो इसके सबसे पहले जो क्या करना है, आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के लिए देखिए ये जो उसका बैक साइड है, यहाँ पे जो ये सुराख देख रहे हैं आप, इसके अंदर नट्स लगे रहते हैं, छः नट्स आते हैं इसमें। तो मैंने ऑलरेडी जो है इसके नट खोल रखा है, ठीक है। तो इसे मैं जो है ओपन कर लेता हूँ कवर को, देखिए। और ये इसके अंदर मोटर है, ये मोटर के अंदर जो है ये armature लगा रहता है। आप जो ये देख रहे हैं कॉमोटेटर यहाँ पे दिख रहा है उसका armature का, इसको कॉमोटेटर बोलते हैं, ठीक है। तो ये armature का कॉमोटेटर जो है ख़राब हो गया, मतलब पूरा armature जो है ख़राब हो गया। तो हम इसमें नया armature डालेंगे और आपको कैसे पता चलेगा, मैं आपको जो है अभी इसके अंदर पावर देता हूँ, लाइन में लगा के आपको दिखाता हूँ किस तरह स्पार्क मार रहा है, ठीक है। दोस्तों जो है मैंने इसको पावर में कनेक्ट कर दिया है, देख सकते हैं आप यहाँ पे। और मैं आपको देखिए यहाँ से ये जो है इसका स्विच ऑन करता हूँ और देखिए किस तरह स्पार्क मार रहा है, देखिए, ठीक है। तो इस तरह से स्पार्क मार रहा है। एक बार मैं और अच्छे से दिखा देता हूँ। देखिए जो कॉमोटेटर है उसका armature का वहाँ पे, ये देखिए इस तरह से जो है आज के लपटे मार रहा है। ऐसा प्रॉब्लम जो है ब्रश अगर खतरा ख़राब हो गए तब भी आता है, लेकिन इसके मैंने ब्रश चेक किया हुआ है, ब्रश जो है इसके ठीक है। armature इसका जो है वो ख़राब हो गया, कम्यूटेटर का जो एक पॉइंट आता है वो वहाँ से उखड़ गया। मैं अभी आपको जो है इसको खोल के armature आपको दिखाता हूँ, इसे पूरा हम किस तरह खोलना है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए, मिक्सर ओपन करने से पहले दोस्तों हमें जो इसके ऊपर कपलर लगा है इसे जो है वो निकाल देना है। इसको निकालने के लिए आपको दो स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत पड़ेगी और इस तरह से आपको निकालना है। देखिए कपलर निकलने के बाद उसे साइड में रख देना है। उसके बाद जो ये बटन आता है हमारा, ये बटन का ये भी निकाल देना है, ठीक है। और यहाँ पर जो स्क्रू लगा रहता है ये स्क्रू खोल देना है इस तरह से स्विच का। ये देखिए इस तरह का स्क्रू आता है यहाँ पे, ठीक है। स्क्रू खोलने के बाद में जो है हमें मिक्सर के जो बॉडी है उसको पलटा देना है। और यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ अच्छे से नट लगे रहते हैं यहाँ पे। देखिए एक नट यहाँ पे लगा है, ठीक है, और एक नट यहाँ पे लगा है, और एक नट यहाँ लगा है, और एक नट यहाँ पे लगा है, मतलब यानी कि टोटल इसमें जो है चार नट है। तो चलिए मैं इसे जो है फटाफट जो है वो खोल देता हूँ। दोस्तों तो देखिए जो है ये मोटर जो है मैंने पूरा ओपन कर लिया है। तो इस तरह से आपको जो है निकाल देना है बाहर, देखिए। और ये जो केबल है उसको पीछे निकाल देना है।
और इसके जो नट्स निकलते हैं, जितना भी सामान निकलता है वो आपको अच्छे से उठा के रखना है, गमाना नहीं है, ठीक है। इसके अंदर जो कि रबर रिंग रहता है, इसको भी संभाल के रखना है। और इस तरह के रबर वाइशर रहते हैं इसमें गुटके, जो इसको सपोर्ट करके रखते हैं मोटर को, ठीक है। तो हम इसे अभी साइड रख देते हैं, इसका भी कोई काम नहीं है। ये हमारा जो मो-, मोटर है, इसके अंदर armature लगा है, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार अच्छे से। तो दोस्तों देखिए, ये जो है हमारा armature है, मैं आपको दिखा देता हूँ ये कहाँ से armature जो है इसका ख़राब हुआ है। अभी हम इसे बाहर निकाल के भी देखेंगे। देखिए यहाँ से जो कम्यूटेटर का एक पॉइंट जो है वो निकल गया। मैं इसे जो है पहले खोल देता हूँ और अच्छे से दिखाता हूँ आपको। इस मोटर को हमें ओपन करना है तो उसके लिए जो है सबसे पहले यहाँ से जो है ब्रश अलग कर लेना है हमें। जो इसके अंदर ब्रश लगे रहते हैं इस तरह से निकाल के इसे अलग कर देना है, ठीक है। तो हम इसके जो है ब्रश भी चेंज करेंगे क्योंकि ये भी साथ ही armature के जो है वो ख़राब हो चुके हैं। और इसको ओपन करने, इस मोटर को ओपन करने के लिए यहाँ पे देखिए स्क्रू लगे हैं यहाँ पे चार, एक और यहाँ पे देखिए दो, तीन और इधर चार, इधर का तो निकल गया। तो ये स्क्रू हमें खोल लेना है। इसको मोटर को जो है ओपन करने से पहले इस पर मार्क लगा देना है। मार्क इसलिए लगाना है वो आपको बता देता हूँ। देखिए जब हम इसका मोटर ओपन करेंगे तो जो इसका डायरेक्शन चेंज ना हो जाए, नहीं तो सीट में जो है बैठने को सेटिंग होने को प्रॉब्लम आता है। मतलब ये जो सीट रहती है यहाँ पे, इस बैठने में प्रॉब्लम करता है और ये इसकी सेटिंग भी नहीं आती है, बार बार जाम हो जाता है, ठीक है। इसलिए जो हम इसका मार्क करके रखते हैं। तो चलिए जो है इसका नट को हमें खोल देना है यहाँ से इस तरह से। नट हो गया ओपन हमारा। इसको अब थोड़ा सा इस तरह से मारना है। तो देखिए दोस्तों, ये हमारे फील्ड कॉइल है, ये हमारे ठीक है, ये कोई ख़राब नहीं हुए, ठीक है। तो ये फील्ड कॉइल को रखना है साइड में। और इसमें देखिए एक छर्रा रहता है जो कि, एक मिनट, ये जो armature है, ये armature के अंदर जो सुराख देख रहे हैं ये इसके अंदर लगा रहता है, ठीक है। और ये जो पीछे नट देख रहे हैं इसका, ये उससे टाइट करके मतलब बैलेंस मतलब सीधा रखता है, ठीक है। तो इसको गमाना नहीं है, इसको अच्छे से उठा के रखना है, ठीक है। और ये देखिए armature मैंने इसका निकाल दिया है। आप दिखाता मैं आपको, देखिए armature जो है इसका वो कैसा ख़राब हुआ है।
ये देखिए दोस्तों, अच्छे से जूम करके बताता हूँ। देखिए यहाँ से देखिए कम्यूटेटर का जो एक पॉइंट है वो जल चुका है, यहाँ से पूरा निकल गया, ठीक है। तो ये हमें जो है मिक्सर, और ये देखिए यहाँ से जो इसके पॉइंट वगैरह भी टूट गए यहाँ पे, मतलब जो कनेक्शन जुड़े रहते हैं इसमें वो भी टूट चुके हैं। तो हम जो इसके अंदर न्यू armature डालेंगे, न्यू मार्केट से armature ला के हम इसके अंदर फिट करेंगे, ठीक है। तो चलिए जो है न्यू armature हम इसमें लाते हैं और बिठाते हैं। और उसके पहले हम जो इसकी बुशिंग वगैरह चेक कर लेते हैं। तो इधर से देख लेते हैं, बुशिंग तो एकदम टाइट है, पीछे का भी ठीक है क्योंकि मैंने वो पहले चेक किया हुआ है, बुशिंग इसकी ख़राब नहीं हुई। और हम इसके जो है ब्रश वो भी चेक चेंज कर लेंगे, वैसे तो काम में आ सकते हैं क्योंकि ये जो है ना ठीक है, इतना है कि सिर्फ इसके अंदर जो पॉइंट है वो टूट गए इसके, इसमें एक तार आता है वो तार नहीं है इसके अंदर, ठीक है दोस्तों। दोस्तों तो जो है मैंने न्यू armature लेके आ गया है। ये armature जो है हमारा अड़तालीस एम एम का था और ये देखिए फोर्टी एट एम एम, यानी कि ये भी अड़तालीस एम एम का मैंने न्यू वाला लेके आया है, जो कि सोना कंपनी का armature है, ठीक है। तो ये जो है मुझे टू एटी में मिला है। तो हम इसको देखते हैं ओपन करके किस तरह का है ये, एकदम ओरिजिनल वाला है ये armature, लोकल नहीं है। देखिए इस तरह का है। चलिए इसे हम ओपन करते हैं। पैकिंग भी देखिए इसका कितना हार्ड है। तो इससे बाहर निकाल लेते हैं हम। ओके, तो दोस्तों देखिए इस तरह का जो हमारा न्यू armature है ये, ठीक है। और यहाँ पे कंपनी का जो है वो नाम है। और ये देखिए इसका कम्यूटेटर कितना अच्छा है। और ये देखिए हमारा जो पुराने वाला armature था, ये न्यू वाला armature, ठीक है। अगर आपको armature चेक करना है क्या, अगर आप परचेस करने के दुकान पे तो किस तरह चेक करना है, देखिए आप जो है न्यू जो हमारा ओल्ड वाला मतलब जो मिक्सर में से जो निकलता है armature उसको लेना है और न्यू वाला लेना है, उसकी शीट मिला के देखना है, मतलब ये कोर और ये कोर देखिए सेम रहनी चाहिए। थोड़ी अगर नीचे ऊपर ही चलेगा लेकिन ये सेम अगर ये छोटा लगता है तो फिर आप दूसरा armature लीजिए, ठीक है। तो ये देखिए इस तरह से ये armature हमारा, अभी हम इसके अंदर आ, मिक्सर की इस मोटर में हम जो है इसे फिट करते हैं। इस मोटर में जो है हम armature को फिट करेंगे। दोस्तों तो जो हमारा ये न्यू armature है और ये जो है पुराने वाला है, तो हम न्यू armature को अभी इसमें बिठाएंगे और साथ ही जो है मैंने ये ब्रश भी जो है इसमें न्यू डालूंगा, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे दो तीन इंपॉर्टेंट जो बात है वो बता देता हूँ आपको किस तरह से armature की सेटिंग रखना है और इसको फिट भी करना है। देखिए ये जो हमारे ब्रश है इसे देखिए मैं बाहर निकाल लेता हूँ पहले।
तो देखिए ये जो ब्रश है तो इसका जो ये आप एक मिनट इसको जूम करने दो। ये देखिए ये जो ये आपको इसका हिस्सा देख रहे हैं टॉप वाला पॉइंट, ठीक है, और ये जो कॉमोटेटर है इसका मतलब यानी कि ये कॉमोटेटर इसको बोलते हैं। तो ये जो आप दांते देख रहे हैं इसके, ठीक है, ये दांते पे नहीं आना चाहिए, मतलब इस तरह से नहीं आना चाहिए, ठीक है। इस तरह से अगर आएगा तो ये गलत हो जाएगा, इससे आपके जो है ब्रश ज़्यादा ख़राब होंगे और armature भी जो है ख़राब होगा। ये जो है इसका हिस्सा ये इस तरह से आना चाहिए, मतलब ये जो है ना पीछे देखिए मैं अच्छे से दिखाने की कोशिश करता हूँ आपको। देखिए इस तरह से आना चाहिए हमारा ब्रश, मतलब यहाँ पे इस तरह भिड़ना चाहिए। ये जो कोना है, ये वाला जो कोना है इस तरह से नहीं भिड़ना चाहिए, ये हमारा जो है ब्रश इस तरह से बैठना चाहिए, ठीक है। यानी कि इधर दो ढाई एम एम की जगह रहनी चाहिए और इधर दो ढाई एम एम की जगह रहनी चाहिए, इसके बीच में रहना चाहिए, ठीक है। तो हम चलिए इसे जो है फिट करते हैं, इसमें किस तरह फिट करना है मैं आपको अब बताता हूँ। दोस्तों armature फिट करने से पहले जो है यहाँ पे देखिए आपको जूने वाले armature में से इस तरह के जो है वाइशर्स मिल जाएंगे। ये देखिए इस तरह के वाइशर, तो यहाँ पे आपको जो है वो एक या दो डालना है, सेटिंग के हिसाब से आएंगे। तो मैं यहाँ पे अभी एक डाल रहा हूँ, ठीक है, ये सेटिंग के हिसाब से आते हैं, ठीक है। और जो है अब इसके ऊपर हमें जो है ये जो गाला देख रहे हैं आप साफ्टिन के पीछे बैक वाले armature के साइड में, यहाँ पे जो है हमारा बेरिंग लगता है। बेरिंग का जो अंदर छर्रा आता है वो छर्रा लगता है यहाँ पे, देखिए देखिए तो ये जो है बेरिंग का बॉल डाल देना है जो छर्रा आता है, ठीक है। और जो है इसका बैक वाला साइड ले लेना है जो कि हमारा जिसमें फील्ड coil लगा रहता है, ये देखिए फील्ड coil, और इसको इस तरह से जो है ये बिठाना है। देखिए कुछ इस तरह से आपको बिठाना है, ठीक है। अब मैं आपको जूम करके बता देता हूँ। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे जो हमारा सेटिंग सेटिंग जो है वो थोड़ा गलत हो रहा है, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया जो ब्रश के जो पॉइंट है वो इसके बीच में आना चाहिए, मतलब ये इसको भीड़ रहा है यहाँ पे देखिए ये जो आ गया है भीड़ रहा है। तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से जो थोड़ा सा नट है वो टाइट करेंगे तो ये जो armature है आगे को जो है वो सरक जाएगा इस तरह से। देखिए मैं आपको इसे टाइट करके बताता हूँ। ये देखिए इस तरह से अगर टाइट करेंगे तो ये armature जो है आगे को चल जाएगा। इस तरह से आपको सेटिंग करना है इसके और इसे जो है टाइट कर देना है। तो देखिए हमारा जो ब्रश के जो पॉइंट है वो एकदम बराबर आ गया है। यहाँ से भी आप देख सकते हैं कम्यूटेटर के जो ये वाले पॉइंट है वो अंदर चले गए और ये देखिए ब्रश जो है ब्रश प्लेट के बाहर हमारा एकदम सही आ गया और इधर से दो ढाई एम एम की जगह बाकी है उसके ऊपर। तो इस तरह से आपको ये इसका सामने का पीछे का सेटिंग हो गया, ठीक है। अब जो सामने वाला हिस्सा है तो हम इसमें जो है ये फिट करेंगे, लेकिन हमने देखिए यहाँ पे मार्क किया था मोटर खोलने से पहले, तो ये देखिए लाल वाला निशान है, तो हमें वो निशान को मिलाना है। निशानी जो है इसकी देखिए इस तरह से, और इसको जो है आप फिट करना है।
और ये देखिए, मैं जिस तरह आपको पहले खोलने से पहले बताया था कि अगर आप निशान मार के इसको खोलते और फिट करते तो आपका जो है सेटिंग एकदम सही आता है, फ्री होता है। देखिए ये फ्री आ चुका है, ठीक है। तो हम इसको जो है अब स्क्रू से जो है वो टाइट कर लेते हैं। तो इसके जो स्क्रूज थे जितने भी वो सब टाइट कर लेना है हमें। दोस्तों तो जो है मैंने इसका armature जो है वो पूरा फिट कर दिया और इसकी आपको मैं सेटिंग दिखा देता हूँ किस तरह मैंने किया। तो आप सेटिंग देख सकते हो, सेटिंग जो है इसकी एकदम आधे एम एम के बराबर है, मतलब एक एम एम भी नहीं है। देखिए मैं अगर इसको आगे पीछे करूँगा तो होगा, दिखेगा भी नहीं आपको, ठीक है। तो इस तरह से सेटिंग करना है आपको। और ये देखिए तो पूरा फ्री है और इसके अंदर जो पीले है ऊपर नीचे को आपको ज़रा सा भी नहीं दिखेगा, मतलब वो आधे एम एम का पीले रखा है मैंने, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है वो फिट कर लीजिए, armature को खुद से आप फिट कर सकते हो, ठीक है। और जो है हम इसके अंदर आ, फिट करते हैं अब इस मोटर को कैसे फिट करना है चलिए वो देखते हैं। और फिट करने से पहले जो है हमें इसमें ब्रश डाल देना है इस तरह से। ये हमारा एक ब्रश जो है वो बैठ चुका है और इस तरह से हमें दूसरा वाला ब्रश भी बिठा देना है। तो देखिए ब्रश जो है वो टोटली बैठ चुके हैं। अब हम इसे फिट कर लेते हैं। और ब्रश देख लीजिए आप कैसे बैठे हैं इसके, मैंने जिस तरह आपको बताया था, देखिए इसी तरह जो है वो बिठाना है आपको। यहाँ पे देखिए दो एम एम का वो है गैप और ये पीछे उसके पॉइंट चले गए जो armature के आते हैं। अब ये पूरी मोटर फिट करने के लिए रेडी है। फिट करने के लिए आपको जो इसका एक पार्ट ले लेना है जो कि मेन वाला आता है हिस्सा उसका प्लास्टिक का। तो इसके अंदर जो है ये मोटर के जो है बैलेंसिंग जो है शीट आती है इसके अंदर, ये मतलब रबर आते हैं, सॉरी शीट बोल रहा हूँ मैं भी, रबर के इस तरह के गुटके आते हैं। तो आपको इस तरह से लगा देने हैं ये देखिए इस तरह से आपको चारों भी लगा देना है। और अब हमें क्या करना है, मोटर लेनी है पूरी। तो हम इसके अंदर जो है पूरा वायर डाल देते हैं पहले, ये जो केबल है केबल डाल देना है आपको। तो इसमें से जो है वायर निकाल देना है बाहर ही।
इसका जितना भी जो सामान है, देखिए यहाँ पे ये बटन उसका, ये बटन जो है बाहर निकाल देना है। और इस तरह से देखिए मोटर जो है हमारा पूरा फिट हो जाएगा इसके अंदर जो इसका मोटर है। देखिए कुछ इस तरह से हमारा ये बन गया। इतना फिट करने के बाद दोस्तों इसके ऊपर जो है रबर का रिंग आता है, ये रबर का रिंग डाल देना है, इससे जैसे फिट रहता है। तो इसके ऊपर का जो है कवर लगा देना है इस तरह से। ठीक है दोस्तों, ये इस तरह से फिट करने के बाद में इसको पलटा देना है। देखिए इस तरह से पलटाने के बाद में ये जो नट्स है जो हमने खोले थे, देखिए ये जो नटा है, ये नटा हमको जो चारों इसमें लगा देने हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे एक नट दिखने रहा है कहाँ है, तो इसे जो है फिट कर लेता हूँ और आपको फिर ये बताता हूँ ये बटन वगैरह वायर वगैरह किस तरह लगाना है। और हम इसे चेक भी करके देखेंगे कि पहले की तरह प्रॉब्लम आ रहा है कि नहीं। तो मैंने यहाँ के जो है चारों भी नट जो है वो टाइट कर दिया है और ये हो गया फिट। अब हम जो इसके बटन वायर वगैरह जैसे निकाले थे वो सब लगा देते हैं इसमें। तो यहाँ पे जो है ये केबल लगा हुआ था, तो हम केबल लगा देते हैं यहाँ पे वो जैसा वैसा। और ये स्विच जो बटन है हमारा स्पीड कंट्रोल करने का, ऑन ऑफ करने का, ये भी लगा देते हैं। तो इसका नहीं एक नट आता है नीचे, वो नट लगा देना है इस तरह से, और नीचे से जो है टाइट कर देना है नट को। और ये जो हमारी एलईडी लाइट, ये लाइट यहाँ पे लगी रहती है, लाइट को भी यहाँ पे लगा देते हैं। तो ये देखिए पूरा इस तरह फिट हो गया। और दोस्तों एक बात बता देता हूँ मैं, इसके अंदर जो है ये ओवरलोडिंग स्विच जो है कस्टमर ने कहा मत लगाओ क्योंकि बार बार ये ट्रिप हो जाता है, तो ये नहीं लगाना है। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने जो है इसे डायरेक्ट कर दिया है, यहाँ पे स्विच नहीं लगाया है हमने इसमें, आप चाहे तो लगा सकते हो। ठीक है, लगाना कैसा है वो देखिए, जो इसका एक जो पॉइंट है ये ब्लैक वाले को लगा देना है उसके एक पॉइंट पे, और जो ये दो वायर देख रहे हैं आप, इसको लगा देना है उस वाले पॉइंट पे, दूसरे वाले पॉइंट पे। तो इस तरह से ये लग जाएगा। तो चलिए इसे हम एक बार आप टेस्ट करते हैं कि ये फिर से चिंगारी मार रहा है पहले ये सही है नहीं। और जो है हमें इसका जो कपलर है वो लगा देना है armature के ऊपर इस तरह से।
इस तरह से ठोक के बिठा देना है। तो ये हो गया हमारा रेडी। देखिए सब, अब हम इसे चलिए चेक करते हैं कि हमारा वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हुआ है या नहीं। और ये है हमारा पुराने वाला armature और इसमें हमने जो है न्यू वाला डाल दिया है। दोस्तों तो जो है मैंने इसको पावर में जो है कनेक्ट कर दिया है, देख सकते हैं अब इसकी पिन लगी हुई है यहाँ पे। अब चलिए हम टेस्ट करते हैं ये प्रॉब्लम जो है सॉल्व हुआ नहीं। ये हमारा जो है स्विच है और मैं इसको नीचे से जो है ऑन करता हूँ और यहाँ पे देखते हैं हम।
तो देखिए दोस्तों कितना स्मूथ घूम रहा है। जो पहले प्रॉब्लम आ रहा था वो नहीं है इसमें, देखिए।
एक बार और देख लेते हैं हम ऑन करके इसे, अच्छे से दिखाने की कोशिश करता हूँ मैं आपको। देखिए देखिए इस तरह से।
तो दोस्तों हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका है। इसका armature ही खराब था।
इतना सा भी स्पार्क नहीं आ रहा है, ठीक है। एक बार ऊपर से देख लेते हैं इसे। देखिए दोस्तों कितने स्मूथ घूम रहा है। तो इसी तरह से जो है दोस्तों आप बहुत ही आसानी से अपने घर पर armature change कर सकते हो। और जो है हम इसका बैक साइड वाला जो कवर है वो लगा देते हैं और एक बार इसे और ऑन करके देखेंगे पूरा फिट करने के बाद में। दोस्तों तो जो है मैंने इसे पूरा फिट कर दिया है, इसके जितने भी नट है पीछे के वो पूरे लगा दिया है और इसका कवर वगैरह लगा के पूरा ये जो है रेडी है। अभी हमें लास्ट बार इसे जो है चेक करते हैं, देखिए एक बार। तो देखिए कितना स्मूथ आवाज़ आ रहा है इसका, ये जो है पूरा ओके हो गया। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आता है तो like share subscribe ज़रूर कीजिए।
और आपको कोई प्रॉब्लम आता है रिपेयर करने में तो आप मुझसे कमेंट में जो है पूछ सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।